नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Rdewre में आपका स्वागत है। दोस्तों, अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, आज अपन बात करेंगे PI industries limited company के बारे में, क्योंकि कंपनी ने अपने क्वार्टर टू के रिजल्ट पेश किए हैं। तो कैसे रहे कंपनी के क्वार्टर टू के रिजल्ट देखते हैं। फिगर जो दिए हैं वो रुपीज़ इन मिलियंस में है। पहला कॉलम तीस नौ दो हज़ार इक्कीस का है, दूसरा कॉलम है पिछले क्वार्टर का तीस छः दो हज़ार इक्कीस और तीसरा कॉलम है पिछले ईयर का तीस नौ दो हज़ार बीस। पहले देखेंगे अपन रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन। तो पिछले साल देखें तो ग्यारह हज़ार पाँच सौ सतहत्तर, पिछले क्वार्टर में ग्यारह हज़ार नौ सौ अड़तीस और अभी देखें तो तेरह हज़ार पाँच सौ बयालीस। ईयर ऑन ईयर भी और क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी काफ़ी अच्छा इम्प्रूवमेंट हुआ है रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में। टोटल इनकम देखें तो पिछले साल ग्यारह हज़ार नौ सौ तेरह, पिछले क्वार्टर में बारह हज़ार दो सौ पंद्रह और अभी देखें तो तेरह हज़ार आठ सौ उन्नीस। ईयर ऑन ईयर भी और क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी टोटल इनकम में काफ़ी अच्छी ग्रोथ हुई है। कंपनी के टोटल खर्चे देखें तो पिछले साल देख सकते हैं नौ हज़ार दो सौ पिचासी, वही पिछले क्वार्टर में नौ हज़ार नौ सौ सत्तर और अभी देखें तो ग्यारह हज़ार एक सौ अड़तालीस। ईयर ऑन ईयर भी और क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी कंपनी के खर्चों में बढ़ोतरी हुई है। कंपनी का प्रॉफिट देखें, प्रॉफिट फॉर द पीरियड तो पिछले साल देख सकते हैं दो हज़ार एक सौ चौहत्तर, पिछले क्वार्टर में एक हज़ार आठ सौ बहत्तर और अभी देखें तो दो हज़ार दो सौ छियानवे। ईयर ऑन ईयर भी और क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी प्रॉफिट में काफ़ी अच्छी ग्रोथ हुई है। Profit for the period. EPS देखें तो पिछले साल का ईपीएस देख सकते हैं चौदह पॉइंट इकसठ, वही पिछले क्वार्टर में बारह पॉइंट चौंतीस और अभी देखें तो पंद्रह पॉइंट पंद्रह। ईयर ऑन ईयर भी और क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी काफ़ी अच्छा इम्प्रूवमेंट किया है। काफ़ी अच्छे रिजल्ट पेश किए हैं कंपनी ने। रिजल्ट में किसी प्रकार की खराबी नहीं है। कंपनी का मार्केट कैप देख सकते हैं इकतालीस हज़ार पाँच सौ अड़तीस करोड़ का है, मतलब लार्ज कैप कंपनी है। स्टॉक का पी देखें तो तिरपन पॉइंट दो है। वही डिविडेंड यील्ड देख सकते हैं जीरो पॉइंट अठारह परसेंट है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड देखें तो बाईस पॉइंट एक परसेंट, वही रिटर्न ऑन इक्विटी अठारह पॉइंट पाँच परसेंट है। फेस वैल्यू देख सकते हैं एक की है। डेप्ट टू इक्विटी रेशो zero point zero छः है, मतलब बहुत ही कम कर्जा है, ना के बराबर बोल सकते हैं। ईपीएस देखें तो इक्यावन पॉइंट चार है। वही प्रॉफिट ग्रोथ एवरेज पाँच साल का अठारह पॉइंट सात परसेंट है। सेल्स ग्रोथ पाँच साल का देखें तो सोलह पॉइंट नौ परसेंट है। ओवरऑल कंपनी का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा दिखाई दे रहा है।
कंपनी का एक दिन का चार्ट पैटर्न देखें तो जीरो पॉइंट बारह परसेंट के नेगेटिव रिटर्न दिए एक दिन में। वही एक माह में देखें तो सत्रह परसेंट के नेगेटिव रिटर्न है। छः माह में एक परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न है। वही एक साल का चार्ट पैटर्न देखें तो सत्रह परसेंट के रिटर्न दिए हैं। पाँच साल में दो सौ पचपन परसेंट के रिटर्न है। वही मैक्सिमम का चार्ट पैटर्न देखें तो तीन हज़ार छः सौ तीस परसेंट के अच्छे खासे रिटर्न दिए अपने शेयर होल्डर को। चार्ट पैटर्न भी देखें तो एक अप ट्रेंड वाला है, काफ़ी अच्छा चार्ट पैटर्न है कंपनी का, फंडामेंटल भी काफ़ी अच्छे हैं। इस कंपनी में आप इन्वेस्ट कर कर चल सकते हैं। अगर video अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you.